हेलो फ्रेंड्स आप सबका आपके अपने यूटूब चैनल एंग्लिश विद दिलिपसर में श्वागत है दोस्तों आज के सेशन में हम लोग पढ़ेंगे आपका सिंपल फ्यूचर इसे हम फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के नाम से भी जानते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हम समझते हैं कि फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस क्या होता है यदि हम इसको समझ जाते हैं तो टेंस में कहीं भी आपको कोई भी डाउट नहीं होगा तो दोस्तों आप याद रखिएगा सबसे पाला पाइंट कि ऐसे वाक्यों के अंद में गा गे या गी होता है लेकिन दो यह फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है तो इसके लिए आपको याद रुखना है कि इनसे पता चलता है कि कोई कार्या भविश्य में संपन्ध होगा इनसे यही पता चलेगा कि कोई कार्या भविश्य में संपन्ध होगा लेकिन इनका जो समय होगा वह निश्चित नहीं होगा कोई कार्या भविश्य में संपन्ध होगा future indifferent के वाक्यों से आपको सिर्फ इतना पता चलता है कि कोई कार्य भविश्य में संपन्ध होगा लेकिन कब संपन्ध होगा वह निश्चित समय नहीं होगा निश्चित समय होगा तो फिर आपका future indifferent नहीं होगा जैसे एक sentence है कि मैं अंग्रेजी सिखूंगा तो मैं अंग्रेजी कब सिखूंगा यह निश्चित नहीं हो सकता है कि मैं अंग्रेजी नहीं भी सिखूंगा तो इसी प्रकार आपको याद रखना है कि जैसे वह कल आएगी वह कल आएगी तो यह निश्चित नहीं कि कल वह आएगी हो सकता है कि कल वह नहीं भी आएगी तो इसका समय निश्चित नहीं है यह भविश्य में संपन्ध होगा इससे जारी का बोद नहीं होगा तो इतना याद लखना है अब दोस्ताम बात करते हैं इसके एस्ट्रेक्चर तो आपका जो पोजेटिव एस्ट्रेक्चर होगा जो आपका पोजेटिव सेंटेंस होगा उसमें आता है आपका सब्जेक्ट प्लस सैल या विल प्लस भर्ब वन प्लस अबजेट या अजर वर्ड भी आप बोल सकते हैं तो यह रहा आपका पोजेटिव सेंटेंस अथा सकारात्म को आकिया तो इसमें आपका नॉट नहीं आएगा तो दोस्तों इसके लिए कुछ एक्जाम्पल्स लेते हैं जैसे मैं घर जाओंगा चाहे मैं घर जाओंगा तो यहां पर आप बोल सकते हैं कि हो सकता है कि हम नहीं भी जाए और भी वाक्य लेते हैं थोड़ा सा दोस्तों इसको हम आपको एस्पोकेन के लिए थोड़ा सा सेट करते हैं आई यू ही सी दे वी अब दोस्तों याद रखना है कि यहां पर सैल वी तो ऐसे मोड़ार कंसेप्ट में तो बहुत परवरतन आया है लेकिन फिर भी रीटेंड के लिए तो आपको ध्याद रखना है यह सेल होता है यह सिरिफ आई और वी के साथ आता है और इसके लावाद जो भी आप आपको विडियो को अंत में बताएंगे इसलिए दोस्तों आप विडियो को अंत तक देखिएगा कुछ नया शिक्ने को मिलेगा अब तो एक ही सेंटेंस को आप बोले क्यों कि आप एस्पोकें इंग्लिस की भी त्यारी करते हैं जैसे मैं घर जाओंगा तो इसका क्या होग मैं घर जाओंगा अब इस सेंटेंस को इस पर सेट करना है जैसे आई वी ही सी दे वी तो मैं घर जाओंगा तो अब इस सब्जेक्ट को हटाईए अब इसको आपको वी जरूरत के अंसर बोलना है जैसे अब बोलेंगे कि मैं घर जाओंगा आई शेल गो होम तुम घर जाओंगो तो यहां पर आपको सेट करना है इसको आप अभ्यास किजिए गैड मेरी जिसमें जैसे वह कल आएगी जल्दी से बनाएए दोस्तों वह कल आएगी वह कल आएगी वह कल आएगी तो यहां पर वह का अंग्रेजी क्या हो जाएगा आएगी तो क्या होगा अब दोस्तों आपको भर्व कम निस होता है आना शी विल कम वह कल आएगी तो चले दोस्तों अगला सेंटेंस लेते हैं अगला सेंटेंस है दोस्तों आप जल्दी से बनाएगा इसको कि तुम्हारा भाई इस कमरे में सोएगा तुम्हारा भाई इस कमरे में सोएगा दोस्तों देखिएगा अंत में गागे गी आ रहा है भविश्ते में कोई काम संपन्द होगा लेकिन निश्चित नहीं है तो तुम्हारा का दोस्तों होता है यूर कैप्टर लिखेंगे यूर ब्रॉदर अब दोस्तों यहां पर हम जिसकी बात कर रहे हैं ना उसी कम साब भर बाता है तब अब वाकिए के अंध में अध्यान दोड लेंके इसके अदग्ड लेंगे, गाज़ेगी कासेंस है तो आपका सेल यह अब ही दाएगा घरता है, तरहले सब्सक्राइब के यह सथी सब्सक्राइब लिखते है否, वृपक्ति यह सुएगा सिलिव हूँ, इस ही में आपका भर्ब है तो यूर ब्रादर विल स्लीप ऐसे आ रहे हैं इन अब दोस्तों इस कमरे में तो यहां पे दोनों एक ही साथ लिखेंगे तो विल स्लीप इन इस दिस रून तुम्हारा भाई इस कमरे में सुएगा तो आप कैसे बन रहा है अट्रासेशन इस पर ध्यान दीजिए कि आगे बढ़नें दोस्तों कि अगला संटेंस आपका राधा इन इन बच्चों को पढ़ायेगी राधा इन बच्चों को पढ़ायेगी तो कौन पढ़ायेगी इन बच्चों को पुछिए तो आएगा राधा यहीं आपका सब्जेक्ट हुआ अरा राधा गागा क्यमोसी है निश्चित नहीं है भविस्य की बात है तो विल' पहाना काई होता है दुस्तों टीच की इन बच्चों को इन बच्चों को दिज़ रहागा इन बच्चों को दिज़ चलते ऐं अगला संटेंस आपका कि मोहन इस पुस्तक को खर देगा तो मोहन इस पुस्तक को खर देगा कौन खर देगा तो मोहन गागे गी है तो इसके बाद चाहिए हमें भर्ब बाई लिस दो दोस्तों उमीद है कि इतना आपको समझ में आया होका आगे चलते हैं हम देखते हैं और निगेटिक संटेंस तो ठीक है तो दोस्तो अब आपके सामने है negative sentence के कुछ examples, उसका structure दिया गया है, अब आपको क्या करना है, इस cell या wheel के बाद आपको not का प्रयूँ करना है, याद रखिए जब भी किसी वाकिया हम not का प्रयूँ करते हैं, किसी negative word का प्रयूँ करते हैं, तो वह आपका तीसरे नमर पे आता है, इतना याद रखिएगा, जैसे वह इस दुकान से कुछ नहीं खर देगा, वह इस दुकान से कुछ नहीं खर देगा, तो दोस्तो सबसे पहले हमें सब्देप चाहिए, सब्देप को डूड़ने के लिए हम प्रस्न करते हैं कि कौन नहीं खर देगा, किसके बारे हम बात सबस्क्राइब घृइब लूब आप करना होता तो कों नहीं खर देगा तो रहाए आप पर ही अब यहाँ पे एक गया है तो वील नहीं घ को आप दोस्तों कुछ का आपका संप्शिंग दें को था और यहाँ करीन करेंगे तो का इंग्लिज्ण सोगा सेप्रेस लिए बोल यहां पर से का जो इंग्लिज्ण सोगा फरम होगा क्योंकि अग्वाइश्ट नहीं होगी तो अच्छा है कि एक बार वीडियो को आप पॉस्ट कर ले सारे संटेंस को बना ले तब वीडियो को पूर साई देखे वहां आप से घुस्ता नहीं तो यह आप से घुस्ता नहीं होगी तसी है यह विल कुंग मैं होने भी वूल सकते में सिरा उन अट दोस्तों गुस्सा अग्रीज गुस्टा या नराज होना दोस्तुविल नाट यहां पे गेट दोस्तों आपका वर्ब वन है ठेक है हम लोग शैर के लिए नहीं जाएंगे वी के साथ आएगा दूस्तों शाय वी शैल नाट गो वी शैल नाट गो शैर के लिए दूस्तों होता है फॉर पिक्निक फॉर फिक्निक वी शैल नाट गो फॉर पिक्निक दोस्तों हिंदी करते निकलेगा हम लोग शैर के लिए नहीं जाएंगे हिंदी भी निकलेगा और शैर के लिए नहीं जाएंगे इस तो हैंदी से इंगलिस लिखना है तो आप इस टर्म को हमेंसा याद रखेएगा हिंदी से इंगलिस लिखना तो पहले सब्जेक्ट लिखेंगे और तब अल से आएंगे जैसे गागरी कि का क्या होगा विल नॉट है तो नॉट को और बढ़ के बीच में तुम यह गित नहीं गाओगे तुम यह गित नहीं गाओगे तो तुम का दूस्तों हो जाएगा यू यू विल नॉट तुम नहीं गाओगे सिंग इस गित को यह गित इस सों अगला सेंटेंस की सीता वहां नहीं जाएगी सीता वहां नहीं जाएगी तो हो गया आपे सीता विल नॉट गो देर तो दोस्तों यदि हम बात करें आपके इंट्योगेटीब सेंटेंस की यहां पर यदि आपका इंट्योगेटीब सेंटेंस हो तो आपको कुछ नहीं करना है इस स्ट्रेक्टर में जो आपका हेल्टिंग भर्ब है उसे बाहर कर देना है या विल प्लस सब्जेक्ट प्लस भर्भुवान प्लस अदर वर्ड प्लस कोश्चर मत और इस स्ट्रेक्चर का प्रयोग हम कब करते हैं जब आपके हिंदी वाकिकी सुरुवात किया से जैसे एक संटेंस है कि क्या वह इस दुकान से कुछ नहीं खर देगी आपका रहेगा कोश्चन मार्क तो आपके हिंदी में जो देखना है जो है शुकान है जब आपके हिंदी वाक्य कि क्या से हो तो हम हेल्पिंग भार्व को सुब्जेक्ट से पाले रहते हैं वनapheम पूंड हईल्पिंग भार्व कि प्रड़ा सभ्जेक्ट आलेज टे केट इन यह माइनड तो आपका सभ्जेक्ट कर आएगा सेल या भी तो वह है तो यहां पर आएगा आपका विल ही नॉट बाई कुछ एक सेम सेंटेंस है एनिधिंग फ्रम दिस सोब आएगा आपका कोर्चन वर्ट तो दूजी संटेंस आप लिखे थे निगेटिव में इसको दोस्तों आप और हुआई रोगेटिव बनाके खुद अपनी से बनाएगा अब चलिए इसको हम बताते हैं अब आपका चरसट गुद्य इंट्रोगेटिव होगा जिसे मिब भी ही कि इसमें आपकी हिंदी वाकी कि सुर्वात क्या ते नहीं होता है उसमें वाके के अंदर क्यूं कब कहा कैसे जैसे सब्दात है जैसे वह क्यूं यहां नहीं आएगी वह क्यूं यहां नहीं आएगी तो इसी के पहले हमें सिर्फ कोश्चन वर्ड जोड देना है तो क्यूं से ही आपके वाकरी का सुर्वात होगा कोश्चन वर्ड या डव्लू एच फेमली का वर्ड तो वाई अब हमें चाहिए हल्पिंग भर्ब इस सब्जेक्ट कंसर आएगा वाई विल दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जो आपका इंट्रोडक्शन होता है कि सिंपल फ्यूचर या फ्यूचर इंडेपने टेम्स क्या होता है आप उसको समझें अब हम बोले थे कि आपको अंत में सैल या विल के बिशे में भी कुछ बताएंगे जैसे जरूरी नहीं है कि इसके अलावा जो आपका आई और वी है इसके साथ या इसके अलावा आपका जो भी है ही सी इट दे या इनी परसंट इसके साथ वील का प्रयों करेंगे यह हमेशा के लिए नहीं यदि किसी वाक्यास हमें ध्रीड संकल्प स्यूरीटी दिखाना हो तो हम इसको चेंज भी क बदद करूंगा तो यहां पर हम बोल सकते हैं आई विल हैल्प यू वह अवस्थ्य ही यहां आएगी तो उसको हम बोल सकते हैं कि इसी साहल कम हीर तो दोस्त याद रुखिएगा यदि किसी वाक्यासे अवस्थ्य ध्रीड संकल्प का बोढ़ो ध्रीड निश्चे का प्रयूब कर सकते हैं। जो आपके ... आई-ई-उ-E के लवाए जितने भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आयू-गी के साद भी विई-उव का प्रयूब कर सकते हैं। तो दोस्तो उमीद है कि वीडियो आपके लिए helpful होगा। यदि दोस्तो वीडियो आपको अच्हा लगा है तो प्लेज लाइक कीजिए चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आईकों को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करऊं तो वह सबसे पहले आप तक पहुंचे तो दोस्तो इस वीडि इसके लिए बहुत हैं इंपोर्टेंट है तो दोस्तों आप उस वीडियो को और से ही देखिएगा तो दोस्तों इस सेशन में इतना ही थैंक्यू है बनाई से